साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। यहाँ हर रोज़ मैं आपके लिए एक नई साखी लेकर आती हूँ। आज फिर से हाजिर हूँ मैं आप सभी के लिए एक नई साखी लेकर। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक अखबार वाला प्रातःकाल लगभग पाँच बजे जिस समय अखबार देने आता था, उस समय श्याम जी अपने मकान की गैलरी में टहल रहे होते थे। इसीलिए वो अखबार वाला श्याम जी के घर के मुख्य द्वार के सामने चलती साइकिल से निकलते हुए श्याम जी के आवास में अखबार फेंकता और श्याम जी को नमस्ते बाबूजी वाक्य से अभिवादन करता हुआ तेजी से आगे बढ़ जाता था। अब धीरे धीरे समय बीतने के साथ साथ श्याम जी के सोकर उठने का समय बदलकर सात बजे हो गया। जब कई दिनों तक अखबार वाले ने श्याम जी को नहीं देखा तो एक रविवार को सुबह नौ बजे वो अखबार वाला श्याम जी का कुशल क्षेम पूछने के लिए उनके घर पर आ गया। जब अखबार वाले को पता लगा कि श्याम जी के घर में सब ठीक हैं, तब श्याम जी ने ही उस अखबार वाले को बताया कि बस मैं यूं ही अब देर से उठने लगा था। तब उस अखबार वाले ने बड़े ही सविनय भाव से हाथ जोड़कर श्याम जी से कहा कि बाबूजी, क्या मैं एक बात कहूँ? श्याम जी ने कहा कि बोलो। तब अखबार वाला कहने लगा कि बाबूजी, आप अपनी सुबह जल्दी सोकर उठने की इतनी अच्छी आदत को क्यों बदल रहे हो? आपके लिए ही मैं सुबह तड़के विधानसभा मार्ग से अखबार उठाकर और फिर बहुत तेज़ी से साइकिल चलाकर आप तक अपना पहला अखबार देने आता हूँ। मैं सोचता हूँ कि आप मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। श्याम जी ने बड़ी हैरानी से पूछा कि तुम विधानसभा मार्ग से अखबार लेकर आते हो? अखबार वाले ने बताया कि हाँ बाबूजी, सबसे पहला वितरण वहीं से शुरू होता है। श्याम जी ने पूछा, तो फिर तुम उठते कितने बजे हो? अखबार वाले ने बताया, जी ढाई बजे, फिर साढ़े तीन बजे तक वहाँ पहुँच जाता हूँ, फिर लगभग सात बजे अखबार बांटकर मैं घर वापस जाकर सो जाता हूँ और फिर दस बजे अपने कार्यालय में जाता हूँ। बाबूजी, बच्चों को बड़ा करने के लिए ये सब तो करना ही पड़ता है। अब श्याम जी कुछ पलों तक अखबार वाले की ओर देखते रह गए, फिर कहने लगे कि ठीक है, तुम्हारे बहुमूल्य सुझाव को मैं ध्यान में रखूँगा। इस घटना को लगभग पंद्रह साल बीत गए।
एक दिन सुबह नौ बजे के लगभग वो अखबार वाला श्याम जी के आवास पर आकर एक निमंत्रण पत्र उन्हें देते हुए कहने लगा कि बाबूजी, बिटिया का विवाह है और आपको सपरिवार आना है। जब श्याम जी ने निमंत्रण पत्र को ध्यान से देखा तो उन्हें पता चला कि किसी डॉक्टर लड़की का किसी डॉक्टर लड़के से विवाह है। तो ना जाने क्यों श्याम जी के मुंह से निकल गया कि क्या ये तुम्हारी लड़की है। अब अखबार वाले को भी श्याम जी के इस प्रश्न का क्या मतलब लगा होगा। अखबार वाले ने श्याम जी से कहा कि कैसी बातें कर रहे हैं बाबूजी, मेरी ही बेटी है। श्याम जी ने खुद को संभालते हुए कहा कि नहीं, मेरा मतलब है कि तुम अपनी लड़की को डॉक्टर कैसे बना सके। अखबार वाले ने बताया कि हाँ बाबूजी, मेरी लड़की ने एम बी बी एस किया है और उसका होने वाला पति भी एम डी है और बाबूजी, मेरा एक लड़का इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष का छात्र है। श्याम जी अखबार वाले की बातों को सुनकर सोच रहे थे कि उसको आकर अंदर बैठने को कहें, लेकिन अखबार वाले ने खुद ही कहा कि अच्छा बाबूजी, अब मैं चलता हूँ, मुझे और भी कई कार्ड बांटने हैं, लेकिन आप लोग आइएगा ज़रूर। श्याम जी ने फिर सोचा कि अगर मैं इस अखबार वाले को अचानक से अंदर बैठने को कहूँगा तो ये एक छलावा ही लगेगा। इसीलिए श्याम जी ने भी औपचारिक नमस्ते कहकर अखबार वाले से विदाई ले ली। उस घटना के दो वर्षों के बाद जब वो अखबार वाला श्याम जी के घर पर आया तो श्याम जी को पता लगा कि उसका बेटा जर्मनी में कहीं कार्यरत था। उत्सुकतावश श्याम जी ने अखबार वाले से प्रश्न कर ही डाला कि आखिर उसने इतनी सीमित आय में रहकर अपने बच्चों को उच्च शिक्षा कैसे दी। तब अखबार वाले ने कहा कि बाबूजी, बहुत लंबी बात है, फिर भी कुछ आपको बता देता हूँ। अखबार बांटने के बाद और नौकरी के बाद भी मैं खाली समय में कुछ ना कुछ कमा लेता था। साथ ही साथ हमने अपने खर्च पर इतना कड़ा अंकुश किया कि हम भोजन में सब्जी के नाम पर रात में बाजार में बची कुची कद्दू, लौकी, बैंगन जैसी सस्ती सब्जी को खरीद कर घर पर लाकर बनाते थे। एक दिन मेरा बेटा परोसी गई थाली की सामग्री को देखकर रोने लगा और अपनी माँ से कहने लगा कि माँ, ये क्या, रोज बस वही कद्दू, बैंगन, लौकी जैसी सब्जी। मैं ये रूखा सूखा खाना खाकर ऊब गया हूँ। जब मैं अपने मित्रों के घर जाता हूँ तो वो लोग मटर पनीर, कोफ्ते, दम आलू आदि जैसी चीज़ें खाते हैं। मैं भी ये सुन रहा था तो मुझसे रहा नहीं गया। मैं बड़े उदास मन से अपने बेटे के पास जाकर बड़े प्यार से उसकी तरफ देखने लगा और फिर मैंने पहले उसके आंसू पोंछे, फिर मैंने आगे उसे कुछ कहा और जो भी मैंने अपने बेटे से कहा वो सुनकर मेरे बेटे ने अपने आंसू खुद ही पोंछ लिए।
मैंने उससे केवल इतना कहा कि बेटा, केवल अपनी थाली देख, दूसरों की देखेगा तो तेरी अपनी थाली भी चली जाएगी, और सिर्फ अपनी थाली देखेगा तो क्या पता तेरी थाली किस स्तर तक अच्छी होती चली जाए। इस रूखी सूखी थाली में मैं तेरा भविष्य देख रहा हूँ, इसलिए अन्न का अनादर मत कर। इसमें जो भी कुछ परोसा गया है उसे मुस्कुराकर खुशी से खा ले। मेरे बेटे ने मुस्कुराते हुए मेरी ओर देखा और जो भी कुछ थाली में परोसा गया था वो खा लिया। उसके बाद से मेरे किसी बच्चे ने मुझसे किसी भी प्रकार की कोई मांग नहीं रखी। बाबूजी, आज का दिन मेरे बच्चों की उसी त्याग का परिणाम है। अब अखबार वाले की बातों को श्याम जी तन्मयता के साथ चुपचाप सुनते रहे और साथ ही साथ सोच भी रहे थे कि आजकल के बच्चों की कैसी विकृत मानसिकता है कि बच्चे अपने माता-पिता की हैसियत पर दृष्टि डाले बिना उन पर ऊट-पटांग मांगों का दबाव डालते रहते हैं, जबकि ऐसा करना बिल्कुल गलत है। अखबार बेचने वाले के बच्चों ने सभी बच्चों के लिए एक उदाहरण पेश किया। साध संगत जी, आपको आज की साखी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर कुछ गलती हो तो बख्श लेना जी। फिर मुलाकात होगी आप सभी से एक नई और बहुत खूबसूरत साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.